हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। चलिए आज हम पढ़ने वाले हैं टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट idioms. ठीक है, आजकल आपकी एग्जाम में idioms, फ्रेजेस, one words ये ज़्यादा आ रहे हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे हम पढ़ेंगे तो एग्ज़ाम तक काफ़ी कुछ कवर कर लेंगे। पहला आपका इडियम है चीक बाय जॉल। ये काफ़ी बार एग्ज़ाम में आता है, आपको नहीं दिखा होगा क्योंकि हमारे व्यापम एग्ज़ाम में अभी स्टार्ट हुए हैं, है ना। चीक बाय जॉल का मतलब होता है कि क्लोज टुगेदर। क्लोज टुगेदर जैसे मैं आपको समझाता हूँ कि कई बार आप ट्रेन में जाते हैं, है ना, तो ट्रेन में जाते हैं तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि भीड़ इतनी ज़्यादा होती है कि कई सारे लोग जो होते हैं वो किस तरीके से बैठे हुए रहते हैं, वो बैठे हुए रहते हैं चीक बाय जॉल, मतलब कि क्लोज टुगेदर। या फिर कोई एक छोटा सा कमरा है और उसमें पांच जने रह रहे हैं, तो वो किस तरीके से रहेंगे वहाँ पे, चीक बाय जॉल, मतलब क्लोज टुगेदर। समझ गए, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दूसरा मुहावरा है क्लिंच द इशू। अब क्लिंच द इशू का मतलब क्या होता है, देखिए कोई भी इशू हो गया, इशू का मतलब आप जानते हैं कोई मुद्दा, कोई कंट्रोवर्सी हो गई कहीं पे, तो उस कंट्रोवर्सी को क्या करना, उसको क्लियर करना। तो उसको क्लियर करने को बोला जाता है कि क्लिंच द इशू। मान लीजिए कि अपने पड़ोसी के लड़ाई हो गई है ना, तो आप समझदार हैं, आपने आप गए वहाँ पे बोले okay let's clinch the issue, चलो छोड़ो इसको, क्लियर करो कंट्रोवर्सी को। तो क्लिंच द इशू का मतलब होता है कि उस कंट्रोवर्सी को क्लियर करना। तीसरा इडियम है कॉक अ स्नुक। कॉक अ स्नुक का मतलब होता है कि कई बार क्या होता है कि कहीं पे हम जाते हैं तो वहाँ पे हमारी बड़ी इंसल्ट की जाती है, है ना। जैसे कई बार ऐसा होता है ना, ये कब की जाती है, जब हम कुछ करते नहीं हैं, जब हम छोटे होते हैं, है ना, तो लोग जो है हमारा मजाक उड़ाते हैं। तो कई बार कॉक अ स्नूक का मतलब होता है कि टू शो इम्प्यूडेंट कंटेम्प्ट, मतलब हमारे लिए ऐसा शो करवाना जिससे हमारा तिरस्कार होता है, तिरस्कार शो करना कहीं ना कहीं से, ठीक है। नेक्स्ट इडियम है क्लोवन हूफ। क्लोवन हूफ का जो अर्थ होता है, अब ये आपको नए लग रहे होंगे मुझे पता है, लेकिन अब क्या करें, एग्जाम में आजकल idioms ज़्यादा आ रहे हैं। अभी आपने देखा होगा ग्रेड टू के पेपर में भर भर के सिनोनिम दिए, तो अब पढ़ना पड़ेंगे तभी याद होंगे, है ना। क्लोवन हूफ का अर्थ क्या होता है? क्लोवन हूफ का अर्थ होता है सिंबल ऑफ डिसग्रेस या फिर सिंबल ऑफ एविल थिंग्स। मतलब जैसे आपने देखा होगा कहीं पे भूत का निशान लगा हुआ रहता है, ऐसे भूत पलीत, ऐसे खोपड़ी लगी हुई है कहाँ पे है, खोपड़ी ये क्या भैया, तो ये है क्या, क्लोवन हूफ। क्लोवन हूफ का मतलब होता है एक ऐसा सिंबल जो कि कहीं ना कहीं डिसग्रेस को बताता है, कहीं ना कहीं एबिलिटी को बताता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आप देखिएगा केव इन। केव इन का मतलब होता है यील्ड। यील्ड का हिंदी मीनिंग होता है झुक जाना। केव इन, केव इन का मतलब होता है झुक जाना, ठीक है। जैसे कि बोलते ना कि अगर आ, कहीं पे मान लो काम नहीं बन रहा हो तो थोड़ा सा झुक जाओ, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, है ना, प्रेम की बात है। तो केव इन का मतलब होता है झुक जाना। नेक्स्ट वर्ड है call names. Don't call me names, मतलब मुझे नाम से मत बुलाओ। नाम से मत बुलाओ मतलब एब्यूज, गाली देना।
अब आप बोलोगे नाम से मत बुलाओ तो गाली देने कैसे हो गया? पुराने ज़माने में जैसे मान लो जब पत्नी है तो पत्नी अपने पति को नाम से बुलाती है क्या? बताओ आप। जैसे मुझे मान लो अभी मेरी वाइफ आ गई, मेरे को बोले ए श्याम क्या कर रहा, तो एकदम कैसे बोल रही है यार ये, तो मतलब कॉल मी नेम्स का मतलब हो गया टू एब्यूज, गाली देना। नेक्स्ट है कट थ्रोट। कट थ्रोट का अर्थ क्या होता है पता है आपको? मतलब कि बहुत ही ज़्यादा टफ। जैसे example, we face cut throat competition in every field. हर फील्ड में कैसा कैसा कंपटीशन हो गया? कट थ्रोट। ठीक है, नेक्स्ट इडियम आप देख रहे होंगे कि डेड ब्रॉक। डेड ब्रॉक का मतलब होता है पेनीलेस, मतलब दिवालिया आदमी। ही इज डेड ब्रॉक, ये तो खत्म हो गया, दिवालिया हो गया, पैसे नहीं दे पा रहा लोगों के, तो बैंकरप्ट या इसको एक और क्या बोलते हैं, इंसॉल्वेंट। ठीक है, इसके बाद आप देखिएगा कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी। अब देखिए कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट पॉलिसी। मतलब जैसे कहीं पे अगर आप जीत गए तो इनाम मिलेगा, हार गए तो पनिशमेंट मिलेगा। तो कौन सी पॉलिसी है भैया? Carrot and stick policy, most important idiom है, मीनिंग होता है रिवॉर्ड एंड पनिश। और दसवां देखते हैं call a spade and spade. ये भी बहुत बार आता है। कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मुंह पे सब बोल देते हैं, मतलब मुंह फट, है ना, जिसको बोलते हैं टू बी फ्रैंक। तो call a spade and spade का मतलब होता है टू बी फ्रैंक। ठीक है, चलिए आपके सभी एग्जाम्स के लिए जो कोर्सेस हैं वो layer 3 Education के ऐप पर चल रहे हैं, तो आप layer 3 Education का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ से आपको ग्रेड 1, ग्रेड 2, MPSI, PNST सभी एग्जाम्स के लिए कंप्लीट कोर्स आपका मिल जाएगा। ठीक है, ग्रेड 1, 2 का, PNST का जो कोर्स है वो आपके ऐप पर चल रहा है। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.